Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में Sarojini Naidu जी के बारे में जानेंगे, जो भारत की एक प्रसिद्ध कवित्री और देश के सर्वोत्तम राष्ट्रीय नेताओं में से एक थीं। इन्होंने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में सदैव सहयोग दिया और बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। अत्यंत मधुर स्वर में अपनी कविताओं का पाठ करने के कारण Sarojini Naidu जी भारत की kokila कही जाती हैं। तो इस वीडियो में इनसे जुड़ी और भी कई तथ्यों के बारे में जानते हैं। सो let us start. इनका जन्म 13 फरवरी सन अठारह में Hyderabad में हुआ था। इनके पिताजी का नाम Aghornath Chattopadhyay था, जो एक शिक्षा शास्त्री थे, और इनकी माता का नाम Varada Sundari था, जो कविता लिखती थी। ये आठ भाई बहनों में सबसे बड़ी थी। लगभग तेरह वर्ष की आयु में Sarojini जी ने 1300 पदों की एक लंबी कविता लिखी थी, जिसका नाम झील की रानी था, और इन्होंने अंग्रेजी भाषा में लगभग 2000 पंक्तियों का एक विस्तृत नाटक लिखा था। इनका विवाह 19 साल की उम्र में हो गया था और इनके पति का नाम Dr. M. Govindarajalu Naidu था। Sarojini Naidu जी को कई भाषाओं का अच्छा ज्ञान था। उर्दू भाषा के प्रति भी वह काफ़ी बड़ी आकर्षित थी। इन्हें काफ़ी अच्छी तरीके से उर्दू बोलना आता था। ये उर्दू शायरी की शौकीन भी थी। हालांकि आम भाषाओं में ज़्यादातर अंग्रेजी में भाषण दिया करती थी। Sarojini Naidu जी अपनी शिक्षा के दौरान इंग्लैंड में दो साल तक ही रही थी, किंतु वहाँ के प्रतिष्ठित साहित्यकारों और मित्रों ने उनकी बहुत प्रशंसा की थी। उनके मित्र और प्रशंसकों में एडमंड गॉस और आर्थर स्मिथ भी थे। उनकी कविता संग्रह बर्ड ऑफ टाइम और ब्रोकन विंग ने उन्हें काफ़ी प्रसिद्ध कवयित्री बना दिया था। Sarojini Naidu जी को भारतीय और अंग्रेजी साहित्य जगत की स्थापित कवयित्री माना जाता है। Sarojini जी की प्रथम कविता संग्रह The Golden Threshold 1905 में काफ़ी प्रसिद्ध हुई थी। गोपाल कृष्ण गोखले जी Sarojini जी के काफ़ी अच्छे मित्र थे। वह भारत को अंग्रेजी हुकूमत से आज़ाद कराने के काम में लगे हुए थे। उन्होंने Sarojini जी को अपने घर के एकांत से बाहर निकलकर अपने जीवन और गीतों को राष्ट्र की सेवा में समर्पित कर देने के लिए प्रेरित किया था। Sarojini Naidu जी गांधी जी से सन 1914 में लंदन में मिली। फिर उसके बाद गांधी जी दक्षिण अफ्रीका में वहां के जातीय सरकार के विरुद्ध संघर्ष कर रहे थे और Sarojini Naidu जी ने स्वयंसेवक के रूप में उनका सहयोग दिया था। भारत लौटने के बाद तुरंत ही वह राष्ट्रीय andoln में सम्मिलित हो गई और शुरू से ही वह गांधी जी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रति वफादार रहीं। उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता पर भी जोर दिया और शिक्षा के प्रचार को भी महत्व दिया। कुछ ही समय में Sarojini Naidu एक राष्ट्रीय नेता बन गई। वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रतिष्ठित नेताओं में से एक मानी जाने लगी। सन 1925 में वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्ष चुनी गई। तब वह गांधी जी के साथ 10 वर्ष तक काम कर चुकी थी और गहरा राजनीतिक अनुभव पा चुकी थी। आज़ादी के पूर्व भारत में कांग्रेस का अध्यक्ष होना बहुत बड़ा राष्ट्रीय सम्मान था और वह जब एक महिला को दिया गया तो वह उसका महत्व और भी बढ़ गया। गांधी जी ने Sarojini Naidu का कांग्रेस प्रमुख के रूप में बड़े ही उत्साह भरे शब्दों में स्वागत किया था। पहली बार एक भारतीय महिला को देश की यह सबसे बड़ी सौगात पाने का सम्मान मिला था। अपने अधिकार के कारण ही यह सम्मान उन्हें प्राप्त हुआ था। सन 1930 के प्रसिद्ध नमक सत्याग्रह में Sarojini Naidu गांधी जी के साथ चलने वाले स्वयंसेवकों में से एक थीं। गांधी जी की गिरफ्तारी के बाद गुजरात में जब तक स्वयं गिरफ्तार न हो गईं तब तक वह आंदोलन का संचालन करती रहीं। Sarojini Naidu जी ने इस परिस्थिति को बड़े ही साहस से संभाला और आंदोलन को आगे बढ़ाया। नमक सत्याग्रह खत्म होने के बाद गांधी इरविन समझौते पर गांधी जी और भारत के वाइसराय लॉर्ड इरविन ने हस्ताक्षर किया। यह एक राजनीतिक समझौता था। बाद में गांधी जी को सन 1931 में लंदन में होने वाले दूसरे गोल मेज सम्मेलन में आने के लिए आमंत्रित किया गया। उसमें भारत की स्वशासन की मांग को ध्यान में रखते हुए संवैधानिक सुधार पर चर्चा होने वाली थी। उस समय गांधी जी के साथ सम्मेलन में शामिल होने वाले अनेक लोगों में Sarojini Naidu भी एक थीं। भारत छोड़ो आंदोलन में भी Sarojini Naidu जी ने काफ़ी योगदान दिया था। अब जानते हैं इनके पॉलिटिकल लाइफ के बारे में। 1925 के कानपुर कांग्रेस अधिवेशन में Sarojini Naidu ने अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। गोलमेज कॉन्फ्रेंस में महात्मा गांधी जी के प्रतिनिधि मंडल में Sarojini Naidu जी भी सम्मिलित थीं। रोलेट एक्ट का विरोध करने के लिए Sarojini Naidu ने महिलाओं को संगठित किया था और जब 1932 में महात्मा गांधी जी जेल गए थे, उस समय के आंदोलन को रफ्तार देने और बढ़ाने का दायित्व Sarojini Naidu जी को दिया था। Sarojini Naidu जी ने महिलाओं का नेतृत्व करते समय नारी समाज की उन्नति का अथक प्रयास किया था और भारत के स्वतंत्र होने पर उन्हें उत्तर प्रदेश का राज्यपाल नियुक्त किया गया था। ये पहली महिला थी जिन्हें उत्तर प्रदेश का राज्यपाल नियुक्त किया गया था। इनकी मृत्यु 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। उस समय यह उत्तर प्रदेश की राज्यपाल पद पर नियुक्त थी। 13 फरवरी 1964 को भारत सरकार ने उनकी जयंती के अवसर पर एक डाक टिकट भी चलवाया। Sarojini Naidu जी को विशेषतः भारत कोकिला, राष्ट्रीय नेता और नारी मुक्ति andoln के समर्थक के रूप में आज भी जाना जाता है। तो ये थी कुछ प्रमुख बातें Sarojini Naidu जी से जुड़ी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.